नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं दिल से आप लोगों को सॉरी बोलना चाहता हूं क्योंकि दोस्तों मैंने आप लोगों से वादा किया था कि झारखंड पुलिस का जो कोर्स है उसे मैं पूरा करूंगा, लेकिन मैं अपने जॉब के कारण नहीं कर पाऊँ। दोस्तों मेरी जॉब लग गई जिसके कारण जो है मैं आप लोगों को जो है वक्त नहीं दे पा रहा हूँ और मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ कंटिन्यू, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोग को जितनी हो सके उतनी सहायता प्रदान कर सकूँ, ठीक है। तो इसीलिए जो है आज दोस्तों जो वीडियो है आज का वो करंट अफेयर से रिलेटेड है और जनवरी महीने में जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बन सकते हैं उन सबको मैंने लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग का जो आज का जो सेशन है उसे हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है झारखंड के बोकारो जिले में बन रही मेडिकल कॉलेज का निर्माण कार्य किस वर्ष पूरा कर लिया जाएगा। दोस्तों जैसे कि बात हुआ है कि झारखंड में दो मेडिकल कॉलेज बनने वाला है, इसमें से जो बोकारो का मेडिकल कॉलेज है उसे पूरा करने का लक्ष्य किस वर्ष तक रखा गया। आप लोगों के लिए जितने भी प्रश्न है दोस्तों वो सभी प्रश्न क्विज टाइप के हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि जो मेडिकल कॉलेज है उसे कब पूरा कर लिया जाएगा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 2020 में जो है इसे पूरा कर लिया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है Railway बोर्ड झारखंड के किस Railway लाइन को फिर से शुरू करने जा रही है। तो दोस्तों Railway बोर्ड जो है वो किस Railway लाइन को फिर से शुरू करने जा रही है, वो है धनबाद से चंद्रपुरा। दोस्तों ये जो Railway लाइन है इसे बंद कर दिया गया था क्योंकि यहाँ पे जो दोस्तों कोयले खनन के कारण जो अंदर का जो परत है वो परत थोड़ी खोखली हो गई थी, जिसके कारण ये जो परिपथ है Railway लाइन, इस परिपथ को पूरी तरीके से बंद कर दिया। लेकिन अभी जो है इसे पूरी तरीके से भर के इस Railway लाइन को फिर से शुरू कर दिया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है झारखंड सरकार की निवेश नीति से प्रभावित होकर झारखंड में किस देश ने निवेश करने का फैसला जताया है। दोस्तों अभी हाल ही में झारखंड सरकार की विदेश जो निवेश नीति है इससे कौन सा देश अधिक प्रभावित हुआ है, तो वो है इटली। इटली दोस्तों बहुत अधिक प्रभावित हुआ है और उन्होंने जो है झारखंड में बहुत अधिक दोस्तों निवेश करने की बात कही है। ये निवेश दोस्तों विशेष तौर पर अगर बात करें तो सोलर प्लांट, स्टील उद्योग, इन सारी चीज़ों में होने वाली है, ठीक है। और जो इटली है इन्हीं क्षेत्रों में गुजरात में भी जो है अपना निवेश कर चुकी है। पहले गुजरात में किया था और अब जो है ये झारखंड में निवेश करने जा रही है, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके आने की संभावना बहुत अधिक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हाल ही में झारखंड सरकार ने किस विभाग के लोगों को तेरह महीने का वेतन देने का निर्णय लिया है। दोस्तों अभी हाल ही में जो है झारखंड सरकार ने तेरह महीने का वेतन किस विभाग को देने का निर्णय लिया है? तो ये है पुलिस विभाग, यानी कि दोस्तों जो पुलिसकर्मी है अब उन्हें तेरह महीने का वेतन मिलेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में झारखंड की पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? यानी कि दोस्तों जो झारखंड की जेएमएम है, यानी कि झारखंड मुक्ति मोर्चा, उसकी कौन सी वर्षगांठ दोस्तों अभी हाल ही में मनाया गया है? ठीक है, तो कौन सा दोस्तों अभी हाल ही में ये जो स्थापना दिवस है ये कौन सा मनाया गया अभी? तो ये ऑप्शन नंबर सी हम लोग का सही आंसर, यानी कि चालीसवां स्थापना दिवस दोस्तों मनाया गया अभी जेएमएम का। ठीक है, और जेएम के स्थाप संस्थापक दोस्तों कौन है? तो ये है शिबू सोरेन जी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में द्वितीय झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन झारखंड के किस जिले में किया गया है? दोस्तों जो झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का जो आयोजन है वो कहाँ किया गया इस बार? ये किया गया है रांची के, कहाँ पे? रांची के खेलगांव में। कहाँ पे? रांची के खेलगांव में। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। जितने भी प्रश्न हैं वो सारे जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं मैं सिर्फ उन्हीं को लेता हूं ताकि आपको अधिक से अधिक प्रॉफिट मिल सके। ठीक है, और जिसके आने की संभावना बहुत अधिक होती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में पंद्रह से बाईस फरवरी तक झारखंड के किस जिले में एजरा मेला का आयोजन किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इस मेला का आयोजन जो है कहाँ पे किया गया? ये किया गया है ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर, यानी कि दुमका जिला में जो है एजरा मेला का आयोजन इस बार किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। हाल ही में पद्म पुरस्कारों में झारखंड के कितने व्यक्ति को सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में जो है पद्म पुरस्कारों का दोस्तों वितरण किया गया, इसमें जो है कुल 112 व्यक्तियों को दोस्तों पद्म पुरस्कार दिया गया, जिसमें 21 महिलाएं भी शामिल हैं। ठीक है, तो झारखंड से दोस्तों कुल पाँच व्यक्तियों को ये पुरस्कार दिया गया, जिसमें से देखिए करिया मुंडा एवं बछेंद्री पॉल को जो है पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। किसको? करिया मुंडा और बछेंद्री पॉल, आप लोग लिख लीजिएगा। जबकि जमुना टुडू और गुरु इमाम को जो है पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। जमुना टुडू और गुरु इमाम को पद्मश्री मिला है और करिया मुंडा और बछेंद्री पॉल को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में झारखंड के किस जिले में अनुसूचित जनजातियों के लिए जय हिंद कार्यक्रम की शुरुआत की गई? दोस्तों अभी जो है हाल ही में दुमका जिले में जो है वो जय हिंद कार्यक्रम की शुरुआत की गई। इसके थ्रू दोस्तों क्या होगा कि जो अनुसूचित जनजातियां हैं उन्हें पुलिस विभाग में यानी पुलिसकर्मियों की जो नौकरी होती है उसमें दोस्तों किस प्रकार से प्रशिक्षण दिया जाता है, उसी प्रकार से यहाँ पे भी दोस्तों जय हिंद कार्यक्रम के तौर पर इस कार्यक्रम कार्यक्रम में जो अनुसूचित जनजातियाँ हैं उन्हें ट्रेनिंग दी जाएगी, ठीक है। और उसके बाद पुलिसकर्मियों की जो भर्ती होगी उसमें उन्हें सहायता मिलेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड के धालभूमगढ़ में बन रहे हवाई अड्डे के निर्माण का कार्य किस वर्ष पूरा हो जाएगा? दोस्तों अभी जो है हाल ही में धालभूमगढ़ में जो है एक हवाई अड्डे का निर्माण कार्य अभी चल रहा है, वो दोस्तों कब तक दोस्तों वो चलेगा, यानी कि कब तक उसका निर्माण कार्य पूरा कर लिया जाएगा? तो वो है ऑप्शन नंबर सी आपका सही है, यानी कि 2021 तक जो है इसका निर्माण कार्य पूरा कर लिया जाएगा। और ये दोस्तों इस हवाई अड्डे से लगभग बहत्तर से नब्बे व्यक्ति सफ़र कर सकते हैं एक दिन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं अब। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में किस योजना की शुरुआत झारखंड सरकार की तरफ से किया गया है? दोस्तों अभी हाल ही में जो है झारखंड सरकार की तरफ से सुकन्या योजना की शुरुआत की गई है। किस योजना की? सुकन्या योजना की। और इस योजना के तहत दोस्तों कुल 27 लाख परिवारों को दोस्तों लाभ मिलेगा। और इस योजना में जो भी लड़की जो है शामिल होगी उसे जन्म के वक्त पाँच हज़ार रुपया, स्कूल में एडमिशन के वक्त दोस्तों पाँच हज़ार रुपया, फिर वो जब पाँचवीं वर्ग में होंगी उसके बाद आठवीं में, फिर दसवीं में और बारहवीं में, इन चार वर्गों में उन्हें पाँच पाँच हज़ार रुपया मिलेगा। जबकि जब वो लड़की अट्ठारह साल की हो जाएगी तब उसे दस हज़ार रुपये का दोस्तों सरकार की ओर से दिया जाएगा दस हज़ार रुपया, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में शहीद हुए वीरों की प्रतिमा का निर्माण निर्माण में किस स्थान पर किया जाएगा? दोस्तों जो अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में शहीद जो वीर जवान हुए थे अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में, उन वीर जवानों की जो प्रतिमाएं वो कहाँ पे बनाई जा रही है? दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन थोड़े से गड़बड़ हो गई है। देखिए पहला ऑप्शन है बीआईटी सिंदरी, दूसरा है बिरसा मुंडा कारागार, ठीक है, बिरसा मुंडा कारागार, तीसरा है बिरसा मुंडा पार्क और चौथा है बिरसा मुंडा विश्वविद्यालय, ठीक है, चौथा क्या है? बिरसा मुंडा विश्वविद्यालय। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ये बिरसा मुंडा जो दोस्तों कारागार है। यहाँ पे दोस्तों जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो वीर जवान शहीद हुए थे उनकी जो प्रतिमाएं हैं उनका निर्माण किया जाए। कहाँ पे? बिरसा मुंडा कारागार। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। आपसे डायरेक्टली प्रश्न देखिए कुछ भी पूछा जा सकता है कि किस युद्ध में शहीद हुए वीरों की प्रतिमाओं का निर्माण अभी झारखंड सरकार ने हाल ही में करने का फैसला लिया है। इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की अब बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, और देखिए हाल ही में झारखंड सरकार ने किस लड़ाई में शहीद हुए वीरों की प्रतिमा का निर्माण करने का फैसला किया है? अभी मैंने बताया ऑप्शन नंबर ए आपका सही है, यानी अठारह सौ सत्तावन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पहली बार झारखंड में अंतर विश्वविद्यालय यूथ फेस्टिवल का आयोजन 25 से 28 मई तक कहां पर किया जाएगा? दोस्तों अभी जो है हाल ही में पहली बार दोस्तों झारखंड में जो है ये अंतर विश्वविद्यालय यूथ फेस्टिवल किया जा रहा है। तो इसका जो आयोजन है वो कहाँ पर किया जाएगा? ये किया जा रहा है बी ए यू में। ठीक है, कहाँ पे? बी ए यू में। तो बी ए यू यानी कि इसका फुल फॉर्म दोस्तों है आपका बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। कहाँ पर? बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। ठीक है, फुल फॉर्म याद रखिएगा B A U, Birsa Munda agriculture university. ठीक है, यहाँ पे दोस्तों अंतर विश्वविद्यालय यूथ फेस्टिवल का आयोजन किया जाए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा इसे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर किया करिए और आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।